गुड मॉर्णिंग चिल्रेन कैसे हैं आप लोग इस वीडियो में हम लोग चेप्टर फॉस्ट का ये पार्ट टू वीडियो है और इसमें हम लोग आज अश्टराइड्स, मेट्यॉराइड्स और गेलेक्सिज, मिल्की वे आधी के बारे में जानेंगे तो चलते हैं स्टार्ट करते हैं चैप्टर फॉस्ट जिग्रफी तो सबसे पहले मून के बारे में आज जानते हैं मून जो है यानि पृत्वी से इसकी दूरी जो है वो 3,44,400 किरो मीटर है और मून का हम एक ही पार्ट देख पाते हैं इसके पीछे रीजन ये है The moon moves around the earth in about 27 days It takes exactly the same time to complete one spin यान जितने समय वो अपने एक्सिस पर घूमती है उतने ही समय में वो पृत्वी के चारो और चक्कर भी लगा लिती है इसलिए moon का हम एक ही पार्ट देख पाते हैं तो moon के बारे में समझ गए steroids steroids जो होता है steroids किसे कहते हम एक teeny body कह सकते हैं जैसे star है, planet, satellites है तो apart from the stars, planet and satellites there are numerous teeny bodies which also move around the sun इसी को कहते हैं हम steroids अब steroids कहां पाये जाता है steroids are found between the orbits of Mars and Jupiter okay steroids are found between the orbit of Mars and Jupiter और steroids किया है numerous tiny bodies जो हम देखते हैं रात को तो steroids के बारे में यह याद जरूरी रखना है कि they are found between the orbits of Mars and Jupiter now meteoroids देखे, meteoroids जो होता है the small pieces of rocks which move around the sun are called meteoroids meteoroids से कहा जाता है एक छोटा सा चटान का टुगरा जो कि सूर के चार और घुमता है the small pieces of rocks which move around the sun are called meteoroids meteoroids क्या होता है sometimes these meteoroids come near to the earth कभी-कभी यह अर्थ के नजदिक आ जाता है and tend to drop upon it और पृत्वी के ओर गिरने लगता है तो during this process यानि गिरने के करम में क्या होता है due to friction यानि घर्सन के कारण यह meteoroids जो है काफी गर्म हो जाती है ठीक है they get heated up and burn और काफी गर्म हो जाती है और फिर जल जाती है लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि a meteor without being completely burned वो पूरी तरह नहीं जलता है और धर्ती पर गिर पड़ता है तो जहां गिरता है वहाँ वो गढ़्धा बना देती है तो रात को हम देख सकते हैं उलका कुछ ऐसा आकास में देखते हैं कि कुछ जल रहा है तो वो meteoroids ही है ठीक है अब है Milky Way Milky Way के बारे में हम जानेंगे हम लोग Milky Way इसको हिंदी में कहते हैं दुग्द मेखला तो रात में आप आकास में देखते होंगे एक whitish broadband पूरे उजला पूरे मतलब रात को हम जो देखते हैं whitish broadband उसको हम करते हैं Milky Way हमारा सोलर सिस्टम भी उसी का पार्ट है आवर सोलर सिस्टम इसे पार्ट आफ इस गलेक्सी इसी गलेक्सी का पार्ट है हमारा सोलर सिस्टम इन एंसेंट इंडिया यानि प्राचीन भारत में इसको कहा जाता था प्रकासपुन यानि आकास गंगा इसको आकास गंगा प्राचीन काल में कहा जाता था तो galaxy क्या है तो एक galaxy is a huge system of billions of stars and clouds of dust and gases gases galaxy क्या है एक galaxy is a huge system of billions of stars and clouds of dust and gases तो इस तरह से there are millions of such galaxies ऐसे 10 लाख 20 लाख galaxy होंगे universe में ठीक है तो there are millions of such galaxies that make the universe वहीं universe को बनाता है इसी से ब्रह्मान्ट निर्मित है इसी डिफिकल्ट तो इमेजिन how big the universe is यहनी universe कितना बड़ा है इसका अंताजा हम नहीं लगा सकते हैं we are not certain about its size हमें यह भी नहीं पता है किसका size कैसा है कितना बड़ा है but we know that all of us चाहिए आप हो या मैं हूँ या कोई हो वह इसी universe का part है all of us you and I belong to this universe हम लोग इसी universe के part तो बच्चो इसमें अब जो कुछ question है answer है उसको आपको बनाने है मैं समझा देता हूँ how does a planet differ from a star planet और differ star से किस बात में अलग है planet planets do not have its own heat and light but stars have planets are at in numbers but stars are countless what is meant by the solar system तो solar system में सभी आता है sun moon planet जितना भी है सब solar system में आता है name all the planets according to their distance from the sun यानि सूरी से दूरी के हिसाब से सभी planet के नाम आपको लिखने है तो सबसे नजदीक है Mercury उसके बाद है Venus उसके बाद है Earth Earth के बाद है Mars Mars के बाद है Jupiter जुपिटर के बाद है Saturn Saturn के बाद है Uranus और Uranus के बाद है Neptune इस तरह से आपको एरेज करके लिखना है बूद से लेकर के Mercury से लेकर Neptune तब और उसके बाद है why is the Earth called a unique planet Unique Planet क्यों है Earth? क्योंकि यहाँ पानी है, वायू है, हवा है, जो हमारे लिए काफी essential, काफी जरूरी है, इसलिए Unique Planet है Where do we see only one side of the moon always? तो मैंने बताया कि the moon takes to move around the Earth, इसके बारे में देखलिजे, the moon moves around the Earth in about 27 days, it takes exactly the same time to complete one spin, as a result, only one side of the moon is seen or visible to us on the Earth. चलिए, what is the universe, universe किसे बना है, universe बना है, galaxy से, there are millions of such galaxies that make the universe, तो universe किसे बना है, तो galaxy से बना है, कुछ objective है, वो मैं समझा देता हूँ, take the correct answer, the planet Jupiter, the planet known as Earth twin, Earth twin किस planet को कहा जाता है, तो Venus को कहा जाता है, which is the third nearest planet to the Sun, तो Earth, Earth is the third nearest planet to the Sun, all the planets move around the Sun in an circular path, rectangular path, elongated path, इसमें elongated path होगा, the pole star indicates the direction to the North, asteroids are found between the orbits of Mars and Jupiter, तो बच्चो इसका पीडिये भी आपको बाद में मील जाएगा, लेकिन आप लोग खुद से question answer बनाने का प्रियास कीजिए, chapter को एक बार और पढ़ लीजेगा, ठीक है, बाकि यदि कोई problem हो, तो वो online class में आप पूछ सकते हैं, आज के इस वीडि